जब जोरों की थकान लगी हो और कोई सब्जी फटाफट से बनाने का मन करे तो ये सब्जी जरूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगती है, बनाना भी बेहद आसान। शिमला मिर्च की ये लाजवाब से सब्जी खाएंगे, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। शिमला मिर्च की लाजवाब सी सब्जी बनाने के लिए शिमला मिर्च को बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लेना है और बड़े-बड़े टुकड़ों में प्याज को कट करके इसकी सारी लेयर अलग कर लेना है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालें या दरदरा किया हुआ अदरक लहसुन डालें। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच देगी मिर्च डालेंगे। इससे टेस्ट और कलर बहुत अच्छा आता है तो इसे जरूर डाल लें। अब हमें आधी कटोरी भुनी पिसी हुई मूंगफली का पाउडर डालना है। मूंगफली को भून लें, छिलका उतार लें, पीस कर फिर इसे डालें और अच्छे से मिक्स करें। पहले सारी चीजें अच्छे से मिला लेंगे, फिर थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिला लेंगे। कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करेंगे, एक पिंच हींग डालेंगे और थोड़ी सी हरी मिर्च, जितना तीखा आपको पसंद हो उतनी हरी मिर्च डाल सकते हैं। मिर्च को बीच से फाड़कर लंबाई में कट करें। मिर्च को हल्का सा सुनहरा करेंगे, फिर इसमें मिक्स किया हुआ शिमला मिर्च और प्याज डालेंगे। इसे थोड़ी देर अच्छे से भून लेना है, इतना कि ये हल्का हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। तो एकदम लो फ्लेम पर भूने ताकि ये जले नहीं और ये गले भी नहीं, बस इसे सॉफ्ट ही करना है। तो नमक डाल देते हैं स्वादानुसार। इससे शिमला मिर्च और प्याज जल्दी से सॉफ्ट होगी और ये सब्जी जल्दी बनेगी। तो बस इसे सॉफ्ट करने तक ही पकाना है। तो ढक देते हैं, भाप बन जाएगी तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। सब्जी को बीच बीच में चलाते रहें और इस बात का ध्यान रखें शिमला मिर्च प्याज ज्यादा नहीं गलनी चाहिए, बस सॉफ्ट होने तक ही इसे पकाना है। तो जब ये हल्की हल्की सी सॉफ्ट हो जाए तो इसमें एक छोटा ग्लास छाछ डालेंगे और इसे फटाफट से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो गैस को बंद कर दें, इसे मिला लें, फिर से ऑन कर लें या इसे फटाफट से चलाते रहें। इसे फटाफट से चलाएं ताकि मट्ठा फटे नहीं और सब्जी में अच्छे से मिल जाए। तो जैसे ही ये गर्म हो जाए गैस के फ्लेम को लो करेंगे और लो फ्लेम पर इसे दो मिनट ढककर पका लेंगे। दो मिनट में ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बन जाती है। तो आप देख सकते हैं ये लाजवाब सी shimla mirch ki sabji बनकर के तैयार है। बस इसमें हरा धनिया और डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये लाजवाब सी सब्जी आप तंदूरी के साथ खाएं, सिंपल सी रोटी के साथ, पूड़ी या पराठे के साथ, बहुत ही टेस्टी बनी हुई है। एक बार बनाएंगे, खाएंगे तभी तो पता चलेगा कि ये कितनी ज्यादा टेस्टी है। इससे पहले कि ये सब्जी ठंडी हो जाए, गर्मा गर्म इस सब्जी को सर्व कीजिए और ये लाजवाब सी सब्जी का मजा लीजिए। बहुत ही टेस्टी है, बनाना भी बेहद आसान। तो जब लगी हो जोरों की थकान तो ये सब्जी ट्राई करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि फटाफट से बनती है और लाजवाब लगती है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके जरूर बताइएगा और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को आगे भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।